तो करोना ने अपना घर करा हुआ है, लेकिन उसके बाद भी हमारे डोक्टर, हमारे नर्द, हमारे पुलिस कर्मी, हमारे स्वास्ते कर्मी, सभी लोग डट कर इसका मुकाबला कर रहे है आज जब हम बात कर रहे हैं कि ये करोना जो दूसरी लहर कही जा रही है अभी कितनी लहर आएगी ये तो समय बताएगा लेकिन साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि एक तीसरी लहर भी आने वाली है और वो जो तीसरी लहर है वो बच्चों के लिए खतर ना के दूसरी लहर के अन्जाम हमने देख लिए शायद अब हमें सभल जाना चाहिए जो चीजे कही जा रही है कि मास्क लगाया जाए छे फिट की दूरी कम से कम रखी जाए वो सब अब करना होगा क्योंकि वो इस दूसरी लहर को देख कर आप जान सकते हैं और इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ खास महमान जुड़े हैं हमारे साथ डॉक्टर ग्रीस त्यागी है सचीव हैं दिल्ली मेडिकल एशोशेशन के हमारे साथ डॉक्टर विवेक जैन है जो चाइल्ड स्पे साथ डॉक्टर एस पी शर्मा चैल्ड स्पेसलिस्ट वह भी जुड़ेंगे सबसे पहले में गिरिश जी आपके पास आना चाहूंगा क्योंकि बहुत सारी चीजे हैं और वैसे भी दिल्ली मेडिकल एशोशेशन जितना अच्छा कारिय कर रहे हैं वह अपने आप में काबि बातों पर आप क्या कहेंगे और आज हम बात करेंगे क्योंकि दूसरी लायर पहरी लायर यह तो सब ने देख ली जो तीसरी लायर की बातों रही है वह क्या है डॉक्टर ग्रीश जी जी जहां तक तीसरी लायर का है कि जो एक आने का अंदेशा है जिसको की हमारे सइंटिस्ट और सब लोग कह रहे हैं तो सबसे पहले तक हूँ कि जो हम सेकिंड वेव को जिस साब समने देखा है तो पहले चीचते हैं कि जो हमारे को उसके लिए त्यार हुना चीज है कि वैव में तुछ पूसी इन से verdict ने का था हमारी सरकार है कि खर सब्यक्राइस विद्व करें से अधिगत खरना था संग कि बूंबई मانगी और करें अपने आपको मजबूत करें इंफरस्ट्रक्टर के साफ से फैसिल्टी के साफ से मेडिसिन के साफ से और किसी भी क्रेटिकल्टी तक अगर पहुंचें तो उसको हम अंजाम दे सकें मरीजों की सिवाव में करें बिल्कुल और डोक्टर गरीज जी दो तीन चीजें इसमें और है एक तो अभी नहीं एक जो गाइडलाइन आई है उसके अंदर कहा गया है कि प्लाज्मा थरेपी अब जरूरी नहीं है उससे लेकर भी आपसे जानना चाहेंगे कि हर बार कुछ-कुछ दिनों के बाद को कोवीड की जो गाइडलाइन है वो भी चेंज होते रही है उसके लावा यह भी कहा जा रहा है कि पहले जो वैक्सीन का टाइम था वो को वैक्सीन अठाइस दिन और कोवी शिल्ड जो है वो बेयाल इस दिन लेकिन अब उससे भी हफतों में कर दिया इस पे भी हम चाहेंगे हैं तीसरे पर सर्कुलर है जानी एक हर आये दिन दूसरे दिन एक नहीं काईड लेना जाती है चाहे सरकार की तरफ से चाहे डेवलोचो की तरफ से हो और इसी साब से कंफूजन इतना बनावा जहां तक प्लाजमा का था पहले जब फर्स वेव चली तुसमें प्लाजमा प्लाजमा की का इफेक्टिवनेस उतना नहीं है तो एक तो यह बड़ा कंफूजन है इसके साथ यह रेमेडी से इसकी काला बजारी और पूरी तरह से होती रही उसका भी रोल कभी रेमेडी से बहुत ज्यादा फाइदे मन्द है किसमें फाइदे मन्द है तो यह लोगों म इसके सब्सक्राइब का कई तो इसके बाद कहाँ ऊछया इसके से उसमें लोगों को लगता है कि कूटी वहलें नहीं है हमारे पास इसलिए शाह सरकार ने जबस्ती को अपने आपको बचाने के लिए इसका डूरेशन बढ़ा है तो इस साब से यह confusion लोगों में फैला हुआ है और यह लोग जी जी यह confusion दूर होना बहुत जरूरी है और खासकर जो इस तरीके का confusion आज चल रहा है उसमें इसी तरीके की बाते हो रही है कि शैद वैक्सिन नहीं है इसी को दूर करने का परियास हम भी कर रहे हैं कि जो डॉक्टर्स हैं वो आगे आकर बताएंगे और हमारी साथ डॉक्टर व लेकर जो डर है अब वो जादा बढ़ गया है पहले भी करोना को लेकर डर था लेकिन ऐसा कहा जा रहा था है कि शायद बच्चे इससे दूर रहेंगे लेकिन इस बार भी कही ना कहीं हलका फुलका बच्चों के अंदर भी है लेकिन जो तीसरी लहर की बात हो रही है वो उसी पर बात करेंगे कि उनकी वैक्सीन की कहस्तिती है और बच्चे उससे किस तरह से बचाये जासे कि क्योंकि ना तो वहां मास्क काम करेगा बच्चे को आप भी देखते हैं कि तीन साल का चार साल का बच्चा है कैसे वो मास्क लगाएगा कैसे वो सोसल डिस्टेंसिंग क पालन करेगा तो यह बहुत सारे चुनोतियां अभी आने वाले समय में हमारे सामने हैं डॉक्टर विवेक जी क्या कहना चाहेंगे आप इस पर देखे गुस्वामी साहब जैसे कि आप जानते हैं कि हम पास्ट की बात करें हम यह सोचते थे कि कविड कभी बच्चों को एफेक्ट नहीं करता अगर आप साल भर पहले की बात करोगे कि वह खाली ओल्ड एज पीपल या फिर जो बुजुरूब लोग हैं उनको एफेक्ट कर गठेगा बद आप स्कुरूब आप साहर अगर कि आप definite हैं अगर फिर्स्ट वेखेंगे बाती बच्चे रहते थे यह सेक्टिन अिवने फिर्स बढे तो आपर के इमोरे का बच्चे ओंड करीवारे तो आपर थेक्ट सब पीज इज़्ग गामी के वह नोगले हैं को पिश तो ये false security किसी को भी देना या feel करना कि बच्चे से spare हो जाएंगे that is not correct, ये सही नहीं है मगर एक बहुत अच्छी बात बच्चों में ये देखी गई है जो हम pediatricians feel करते हैं by God's grace, जारातर बच्चे इस बिमारी से अराम से fight कर जाते हैं and complication के chances बच्चों में बहुत ही कम पाये जाएंगे कि उनमें admission की requirement या सिख होने के chances बहुत non-significant होते हैं which is a very fortunate thing now coming to you know how to prevent kids as you said कि सबसे बड़ी problem बच्चों के साथ हमारी ये याती है कि ना तो हम छोटे बच्चों को मास पहनने के लिए कह सकते हैं और ना ही हमारे पास unfortunately अभी कोई vaccine available है ना ही कोई ऐसी predicted vaccine near future में आनी वाली है कि जो कि हम छोटे बच्चों को जिससे हम protect कर पाएं सबसे बड़ा जो वरिसम बात है कि अब हमारी जो older population है that has been immunized young you know middle age people have been immunized तो covid अब जो third wave आएगी क्योंकि बढ़ी है ज्यादा तक immunized हो चुकी है तो there is a possibility ऐसा कोई prediction नहीं है कि बच्चे ही affect होएंगे बट ऐसी possibility है कि बच्चों में ये infection ज्यादा देखा जाए जो कि पिछले हम इतने समय से देख रहे हैं कि हमें covid appropriate behavior covid बच्चे यूजली बाहर से लेके नहीं आते है क्योंकि बच्चे बाहर नहीं जाते हैं यह जो infection है यूजली हम बड़े लोग we carry from our work place और हम बच्चों को जाके देते हैं तो इसलिए covid appropriate behavior जो older people you know people who are जिनको मजबूरी में बाहर काम के लिए बाहर जाना पड़ता है they should take all precautions कि उनको covid ना coming back to your vaccination point कि vaccination you know बच्चों में कब आएगी और उसे कितनी safety होगी if we see there is no prediction कि एकदम immediately अभी कोई 3 मेने 6 मेने हमारे पास कोई safe vaccine particularly छोटे बच्चों के लिए आने वाली है तो हमारे पास जो weapon है वो यही है कि हम basic rules follow करें which is social distancing हम बड़े लोग at least mask पहने और hand hygiene और basic basic hygienic practices है उनको हम follow करते रहें बिल्कुल बात यही है घुम फिरकर की mask लगाना है हाथ sanitize करना है कितना safe आप को रहना है वो आपके उपर है अगर आप safe है तो घर safe है यही बात सभी कह रहे हैं आपको स्वागत है शुकला जी अभी बहुत सारी चीजे हैं बहुत सारे डॉक्टर्स ने बहुत सारी बाते बताई वर्तमान समय में हम बात कर रहे हैं कि अभी जो second wave चल रही है वो सभी ने देखी कि कितनी घातक सी दो रही है और कहीना कहीं वो ये भी कह रही है कि जो स्वास्ते सेवाए हैं उस पर एक बहुत बड़ा परसंद चिन भी लगा रही है कि आखिर क्यों हम चेते नहीं यह अपने आप में एकदम कटू सच चाहिए है और इस पे सबको सहमत भी होना चाहिए कि हम failure रहे कहीना कहीं लेकिन यह अच्छी बात है कि चाहिए वो सरकार है या लोग हैं उन सब ने कैसे न कैसे करके इस इस्तिती पर एक कहते है ना पार पाने के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं अभी अभी कुछ चीज़े नहीं है एक बात तो यह सबके मन में कि जिसको कोविड हो चुका क्या वापिस उसको दुबारा कोविड हो जाएगा क्योंकि यह अभी चल रहा है ऐसे बहुत सारे केस भी आए हैं कि जिसको दुबारा भी हुआ एक चीज दूसरी बात जो वैक्सीन का गैप है क्योंकि एक वैक्सीन लगने के बाद दूसरी वैक्सीन को कह रहे हैं पांस से छे हफते आठ हफते दस हफते तक की बात हो रही है तो क्या वो एक वैक्सीन काफी है उसे बाहर जाने के लिए या वो एक वैक्सीन लगाने के बा तेज आठ हथे अब इसको बारा आपते कर दिया गया है जब कि और कुटेशों में इसको आठ हथे ही रखा गया है इसके विचार करना पड़ेगा है जो हमारे लोग हैं जो यह पॉस्टिज बना रहे हैं जो इस तरीके के वैसे निशन को देख रहे हैं कि एक्विट टाइम क लेकिन यह भी बात है कि जिनको दो डोज हो चुके हैं वो भी इंफेक्टोर हैं उनको डेथ भी हुए यह पेचे चेंट है अलीज जी दोक्टर केजिय अर्वाल था है उनके बारे में भी यह चर्चा है कि उनको दोनो डोज लगी थे और उनकी डेथ वी तो ऐसा कोई रू कि नहीं है कि जिसको दो डूज लग जाए कि कोरोन नहीं होगा अगर उसके शेल में एंटी बाडी बन गई हैं तो वो सक का है कोरोना इंफेक्ट्चन हो वाड़ आफ हो जाए उसको पताना चले अन्सिम्टोमेटिक हो या थोड़ा बहुत सिम्टम हो कोई फैटल डिजिस हो जादर समाना यही होती है कोई भी वैक्षीन 100% शेवटी नहीं देती किसी के 70 है किसी के 70 है अब इस पुतनिक वाले और ज्यादा क्लेम कर रहे हैं नंबर दू यह कहना कि जो इस समय जो सेकेंड वेव है फास्तों खतरनाक है एक अजीब महुल बन जया है पूरे देश मे लोगों का मिलना जुलना आपसी समाब्स हो गया है हर आदमी डरा हुआ है कि पता नहीं कब क्या होगा आज भी जो मैंने डूर जेशन पर देखा कि मौतों के चंक्याद चार जार दोसो ड़ाइस होते अधिक है तो यह नहीं मैं समझ पर रहा हूं कि अगर केसे कम हो रहे है तो मौते को मड़ रही है अगर केसे करें वौटे के नहीं को के चाहिए इस बारे में जो भी हमारे पालसी मेखर सहं उनको चाहिए कि चगन विचात करें कि मौते क्यों हो रही है और हमको कशर और सकते हैं क्योंकि काफी मौतों की वज़े से मौतें हो रहे हैं क्रिमेशन वे लोगों में एक भैवयाक्त हो गया इस भैव को समाह से दूर करने की जुम्मेदारी हम सब की है ऐसे सिविलियन हमारी है सरकारों की भी है और जो भी हमारे अब बहुत सारी चीज़े आपने बहुत सारी बाते कहीं अपने आप में बड़ी हैं मैं क्योंकि आज की तारीक में लोग एक तरीके से कैद महसूस कर रहे हैं कहीं ना कहीं पहुत सारी चीज़ें हैं। बहुत सारी बाते हैं। सब एक ही बात यहां सबसे एहम हो जाती है कि मास्क जो है और हैंड सेनिटाइजर यह जो अपने हातों को आपको बार बार धोते रहना हैं। लगाना है। इसको लेकर ही फोपरतिशत हम कहेंगे कि सही है कि वेक्सीन के बाद की स्थिति आपके सामने हümे वेक्सीन के अलावा जिसको विडिच में गया उसकी बीश्थित्थि कि सामने तो आईसे में जो एसकरी लहर बात कर रहे हैं जिसके भी शुक्ला जी नहीं बोला कि इस पर confusion है उसके अलावा ग्रीस त्यागी जी नहीं बोला कि एक बहुत बड़ा confusion है तो यह जो सारे confusion है उसे लेकर आप क्या कहेंगे कि वैक्सीन का time duration क्या होना चाहिए या वास्तों में जिस तरीके की guideline बार-बार आ रही है वो सही है या या इसके पीछे की कहानी कुछ और है क्योंकि हर और अभी तक यह हो रहा है कि वैक्सीन कहीं मिली और कहीं नहीं मिली यह अलग बात है कि बहुत ज़्यादा परियास सब कर रहे हैं लेकिन अभी जो इस्तिती आई है ऐसा कहा जा रहा है कि कि वैक्सीन का टाइम बढ़ा दिया जाए वो टाइम बढ़ाने को लेकर हर किसी के मन में शंका है तो इसलिए कहीं ना कई पैनी के आदमी वो चाह रहा है कि मेरी वैक्सीन अभी लग जाए क्योंकि दूसरा पता नहीं कब आएगा तो यह जो इस्तित है इसे लेकर भी हम च होई यह महा मारी हुई और थेकेहन वे विवित इसके बारे में किसी ने बहुत धिहान नहीं दिया गंबीरता नहीं लिया इफ म Beanी को इंफैक्ट हमारी जो बहुरत का हैट लिस्टम है जो वेरियोज गौवर्मेंट की रही है एकी ने इसके लिए इतना ध्यानन लेकिन बीच में जो थोड़ी लेतलाली हो गई कि जन्वरी फर्वरी में कोई वैक्सीन मैनुफेक्टरर चाह रहे थे आना जोवर्मेंट ने परमीशन नहीं दी सरकार के साइन्टिफिक एडवाइजर कोविट के जो इंचार्ज से उन्होंने भी ऐलर्ट किया था फेबरेरी और मार्ट विट्निंग में कि ये वेव काफी खतनाग हो सकती है बट उतना इसके उपर किसी वज़े से ध्यान नहीं हो पाया तीसरी चीज है कि वैक्सीन जो बन रहे हैं वो सरकार को प्लान ये करना था कि जो भी वैक्सीन बन रहे हैं पहले हम अपने देश का ध्यान रखें क्योंकि यहां की जो जन्संख्या है वो बहुत जादा है पूरा ध्यान इसी तरफ होना चाहिए था और सरकार अपनी तरफ से कर रहे ही है कोशिस जितना हो सकता है लेकिन मुझे लगता है कि जो टीका करंट हो रहा है या टीके जितने प्रोड्यूस हो रहे हैं वो इस समय जनसंख्या को देखते हुए COVID के फैलाव को देखते हुए बहुत कम है हमारे जनसंख्या के मात्र 10% लोग अभी वैक्टिनेट हुए है जो की बहुत ही कम है जिस हिसाब से केस फैले हैं जिस हिसाब से चीजें चल रही है ये बड़ी दुबभरी बात है बड़ तकार अपनी तरह से परियास कर रही है अब दूसरे वैक्टिन भी आ रहे है जैसे स् सब्सक्राइब तो ये सब चीजें थोड़ा सा कर जल्दी शुरू हो कही होती तो मेरे ख्याल से चीजें इतनी खराब शायद नहीं होती जितनी आज तो नजर आ रही है अब ठीक प्रियास चल रहा है जितने वैक्टिन से अविलेबिलिटी है उसी इसाब से लग रहे हैं लेकिन तोड़ा सा प्लाइनिंग में कहीं नहीं पॉल्ट हुआ है जो देख रहा है और जिसके नतीजे देख रहे हैं बच्चों के मामले में मैं यह कहना चाहूंगा कि एक तो पहली बात है बच्चों की वैक्टिन अभी दो वैक्टिन में ट्राइल चल रहा है इंडियन को वैक्टिन को दो से अठारा साल के बच्चों के ट्राइल की पर्मिशन दे दिया है फाइजर अमेरिका में कर रहा है बच्चों के ट्राइल दो से अठारा साल के बच्चों के लिए तो यह वैक्टिन जब आईंगी उनके रिसर्च फेस सेकंड फेस थर्ड फेस ट्राइल होईंगे तब पता पड़ेगा कि इनको किसने गैप में बच्चों में देना सुरक्षित रहेगा बट मैं यह चाहूंगा और यह रेकमेंट करना चाहूंगा कि हमारी सरकार बच्चों के अड्मिनिस्टेटिव अधिकारी हैं, आर्ट डव्लू एज हैं, गाउं में प्रधान हैं, यह सब बच्चों की एक लिस्ट वगेरा सब अपनी तयार करके पहले से तयारी करके रखें कि जब भी वैक्टीन आता है क्या कि वैक्टीन अभी फायल फेज में हैं, जब भी आता ह हैं, तो इतना जल्दी हो सके उसे लगाया जाए उसना उचे से, और उसके लिए जैसे आजकल बच्चों को कोई अस्पटाल नहीं ले जाना चाहता है, रुटीन वैक्टीनेशन के लिए नहीं ले जाना चाहता, कि बच्चा बीमारी ना पकड़ ले, तो जो बच्चों की हैं, पीडाटीशन, पूरे इंडिया में हम लोग 30,000 पीडाटीशन हैं, जो रुटीनली बच्चों को वैक्सिनेशन लगाते हैं, और बच्चे हम लोग को ओरियन्टेशन है, आदत है बच्चों को वैक्सिन लगाने की, और तो इन लोगों का सहयोग भी लिया जाए, कि इ हमारा देश पड़ेगा, और बच्चों को मझे लगता है कि जो दूसरे वैक्सिन लगते रहे हैं, उससे भी थोड़ी इम्मुनिटी बच्चों को एंटीबाटी से कुछ प्रोटेक्शन रहा है, इसी वज़े से बच्चे इतने सीरियस भी बीमार अभी तक नहीं पड़े ह तो आगे एक तैयारी सरकार की तरफ से, पब्लिक की तरफ से ऐसी हो जाए कि पूरा रिकॉर्ड बच्चों का डिवलप हो जाए कि जब भी वैक्सिनेशन आए, जब भी इसकी परमीशन आए, रेकमेंडेशन आए, तो वो बहुत जल्दी उसको प्रैक्सिकल उसके यह क्यूंकि समय कम है और आप सभी लोग भी बिजी हैं, आपका भी कीमती समय है, ऐसे में गिरिश जी अगर हम देखें, एक बात में यहां यह जानने चाहरा हूँ कि वर्तमान समय में जिस तरह से वैक्सिन की बात हो रही है, और सभी लोगों ने कहा कि वैक्सिन है, जैसे पर दो डोज हैं उसमें भी अंतर है उसके बाद भी बहुत सारी चीज़ है कही जा रही है कि तब भी आप सेफ हो या नहीं हो आप मास्क लगा के रखो जो विवस्थाएं चल रही है वैसी रहें यह क्या है और हमारे यहां वो एक डोज क्यों नहीं हो सकती और जो परसेंटे मैं कहता हूं कि हमने लगाई और उसके बाद उसका उतना बड़ा इंपैक्ट आया नहीं आया क्योंकि कोई ऐसा परमान तो है नहीं कि वह बिल्कुल एकदम शोट आप बिल्कुल फिट हो गए तो ऐसे मैं आदमी का मन करा कि मैं क्या करूं तो वह दूसरी वैक्सिन तो सब्सक्राइब के लिए और जहां तक आपने का कि कोई शील में इतना टाइम है क्योंकि आज की डिट में आपको पहली डोज लेने के बाद कुछ एंटीबोडिस बनती है लेकि प्रोपर इम्मुनिटी आपकी जब सब्सक्राइब मिलेगी तब ही आप प्रोपर इम्यून ह हो बाएंगे उसके बाद भी हमने देखा कि कुछ दिल्ली के करी में कम सकंव तीन डौक्टरों को जाता हूं डॉक्तर केके अगर्वाल डॉक्टर शेख अगरवाल और रावत था जो कि सुरोज अस्पताल में थे इन तीनों डॉक्टरों ने दोनों डोज लगाई थी उसक करने पड़े तूसरी चीज अपने एक सबसे जरूरी है कि जो सरकार का आज की रिट में वेक्सीन हमारे पास बहुत कम है क्योंकि पहले जब वेक्सीन शुरू हुई थी तो स्टेंब हैसिटेंसी थी इंकुडिंग डॉक्टर्स नर्सी में भी वह हैस्टेट करते वेक्सीन ल है तो बहुत सारी चीज़े हैं सभी लोगों ने अपनी राय दी आप सभी ने बहुत कुछ बताया और कहीं ना कहीं हमें भी देखना चाहिए कि अब हमें करना क्या है कहीं ना कि जो सरकार द्वारा गाइडलाइन दी जा रहे है उसका पालन होना चाहिए आप सभी लोगों या हाथ धोने की बात हो रही है या मास्क की बात हो रही है उसे मानना होगा उसे करना होगा अन्यता नतीजे आपके सामने है और जो तीसरी लहर की बात हो रही है वो इससे भी ज्यादा घातक हो सकती है तो कम से कम अब जो सरकारे कह रही है जो गैडलाइन दी जा रही है उसक कि जब हम सुरक्षित रहेंगे तभी हमारा परिवार भी सुरक्षित रहेगा और तभी देज भी सुरक्षित रहेगा यहां एक शब्द बहुत ज्यादा तेजी से गुंजा कि हमारी आबादी बहुत ज्यादा है तो यह जो आबादी ज्यादा है इस पर भी विचार करना झाल